Welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ आसान सी किचनटिप्स, जिनको देखकर आप अपना काम आसान कर सकते हैं। अक्सर हम गैस चूल्हे को तो रोज़ साफ़ करते ही हैं और अच्छे से करते हैं, फिर भी थोड़ी बहुत गंदगी रह जाती है। तो हफ्ते में आप, आप एक बार इस तरह से टूथब्रश पे कोलगेट लगा के और अपने गैस को अच्छे से साफ़ कर लिया करें, ताकि उससे कि गैस वगैरह जो होए और जो इसके छेद वगैरह होते हैं वो खुलते रहें और गंदगी जितनी भी हो वो आराम से निकल जाती है और शाइनिंग भी करता है, क्योंकि कोलगेट से साफ़ करते हैं तो वो शाइनिंग देता है। इसलिए हफ्ते में एक बार आप इसको ज़रूर साफ़ करें। जितनी भी गंदगी होगी आप देख रहे हैं बिल्कुल साफ़ था, फिर भी कितनी गंदगी निकल रही है। ये देखिए, इसी तरह से आप भी अपना कर लें, कितना आसान काम हो जाएगा आपके लिए। और बस एक शीट लें और इस तरह से साफ़ कर दें, ये बिल्कुल चमकने लगेगा आपका चूल्हा, बिल्कुल भी नहीं लगेगा। ये कितना भी पुराना चूल्हा हो आपका, वो चमकने लगेगा। है ना आसान सी टिप्स। आप भी इस टिप्स को ज़रूर से ज़रूर आजमाइएगा और टिप्स अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और चैनल पर न्यू है तो बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियो बआसानी मिल जाए। अक्सर हम लच्छा पराठा बनाते हैं और लच्छा पराठा बनाते हुए हमें बिल्कुल भी उसके लच्छे नहीं दिखाई देते। तो आज मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी लच्छा पराठा बनाने की, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। आप इस तरह से एक रोटी का पेड़ा ले लें और उसको नॉर्मल रोटी की तरह बेल लें, जैसे हम रोटी बेलते हैं। इसमें एक चम्मच देसी घी लगा देंगे खूब अच्छे से।
Three sixty three eighty eight rupees.
ये देखिए, आप डालडा में बना रहे हैं तो डालडा भी लगा सकते हैं। अब इसको हम फोल्ड करेंगे, चले जाएंगे। ये देखिए, बस इस तरह से आपको मोड़ते चले जाना है और ये इस तरह से आपको थोड़ा सा इस तरह से हाथों की मदद पे से इसको इस तरह से कर लेना है बेल चकले पे ही। अब इसको हम कट कर देंगे, किसी भी पिज़्ज़ा कटर से या छुरी से आप इसको कट कर सकते हैं। बस इस तरह से इसे कट कर लेना है बीच में से। इस तरह से आपका लच्छा पराठा बहुत आसान और बहुत अच्छा ज़्यादा लच्छे वाला बनेगा। ये देखिए, ये इस तरह से आप इनको दोनों को अपने अलग-अलग कर लिए हैं। आपको देख भी रहे हो लच्छे आ भी गए। ये देखिए, अब बस इस तरह से आपको इस तरह से फोल्ड कर देना है। सूखा आटा आपको बहुत कम लगाना है, बहुत ज़्यादा नहीं लगाना, नहीं तो पराठा अच्छा नहीं बनता और वो आटा आटा सा दिखता रहता है। तो इसलिए बस इस थोड़ा सा आटा लगा के आपको इस तरह से इसको फिर से रोटी की तरह बेल लेना है। बहुत आसान टिप्स है। ये देखिए, बिल्कुल आसानी से ये बिल गया आपका पराठा। अब मैं इसको सेक दूंगी, तवे पे डालूंगी।
गरम करके रखा था तो तवा हमारा गर्म हो चुका है। अब हम अपना पराठा इस पर डाल देंगे। हम अपना पराठा इस पर डाल देंगे और एक साइड से इसे अच्छे से सिकने देंगे। ये देखिए, अब हमने दूसरी साइड चेंज कर दी है। अब इसमें हम घी लगा के, घी या बटर जो भी आपको लगाना हो, आप इस तरह से लगा दें और इसको इस तरह से दबा दबा के बनाएँ। जितना आप इसको दबाएँगे उतना ही आपका फूला फूला पराठा बनेगा। कोई भी आप पराठा और सॉफ्ट बनेगा। कोई भी आप पराठा बना रहे बना रहे हो उसे चम्मच की मदद से इस तरह से अगर बनाएँगे तो बहुत सॉफ्ट और बहुत अच्छा बनेगा। अब हमें दूसरी साइड सेक देंगे। ये देखिए, आपको दिख, तवे पे भी दिख रहा होगा कितने अच्छे अच्छे लच्छे आए हैं हमारे पराठे में। बस इस तरह से आप अपना लच्छा पराठा बनाइए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कमेंट करके बताइएगा। और चैनल पर नहीं हो तो बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियो आसानी से मिल जाए। ये देखिए, ये है सॉफ्ट और एकदम आसान लच्छा पराठा बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। अब अब चलते हैं। अक्सर हमारे घरों में कभी दूध फट जाता है तो हम उसको या तो फेंक देते हैं या कुछ बना लेते हैं। मैं आपको पनीर बनाना बताऊंगी। बहुत ही आसान और बहुत ही ज़बरदस्त टिप्स है। जब आपका दूध फट जाए आप उसको गैस पे रख दें और गैस कुछ नहीं डालना है आपको, ना विनेगर ना नींबू। इस तरह से आपका घी अगर फटा हुआ दूध होगा तो वो इस तरह से पानी अलग छोड़ देगा और दूध अलग। जब हमारा छेना निकल जाए उसको इस तरह से छान लें आप, पानी को अलग फेंक दें और छेने को सारे को निकाल लें। आप इससे कोई मिठाई भी बना सकते हैं, पनीर भी बना सकते हैं। बस इस तरह से आपको इसमें निकाल लेना है। ये देखिए, ये खुद ब खुद निकल के आ जाएगा फटे हुए दूध का। आपको इसमें कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। आप कोई भी कॉटन का कपड़ा लें, उसको निचोड़ने के बाद में इस तरह से कपड़े की मदद से हल्के हल्के हाथों से ध्यान से, गर्म होता है तो इसलिए आप इसे आराम से निचोड़ लें। किसी चीज़ की मदद से भी आप इसको निचोड़ सकते हैं। जब पानी हमारा बिल्कुल निकल जाए इस तरह से आपको जितना भी पानी है उसे सबको निचोड़ना होगा। ये बहुत आसान तरीका है पनीर बनाने का। चुका है। अब हम इसको इसी तरह से इसमें छोड़ देंगे और कोई भी भारी चीज़ लेके एक प्लेट के रख देंगे। ये चकला भारी है तो मैंने इसे अच्छे से ऐसे प्रेस करके रख दिया है। आप इसको 10 से 15 मिनट इसे ही रखा रहने दें। अब मैं आपको दिखाती हूँ, ये बिल्कुल पनीर बन के रेडी हो चुका है। आप इसमें थोड़ा सा ये देखिए, इस तरह से आप कट मार दें और ये पनीर आपका बन के रेडी हो चुका है। बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी पनीर बना है। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़रूर लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। है ना, बिल्कुल आसान पनीर बनाने का कि ये ट्रिक आपको पसंद ज़रूर आएगी। पसंद आए तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि कौन सी टिप्स आपको ज़्यादा अच्छी लगी।
अगली तरफ़ ये टिप्स है हमारी नींबू को लेके। नींबू में अक्सर हम अगर निचोड़ते हैं तो बहुत कम हमारा नींबू का रस निकलता है। आपको मैं एक ट्रिक बताती हूँ, जब भी आपको नींबू को निचोड़ना हो, उसका जूस निकाल रस निकालना हो, अक्सर नींबू सूख जाते हैं, वो टेढ़े हो जाते हैं तो नहीं निकल पाता है या ताज़े भी होते हैं तो ये देखिए, आप इस तरह से इसको नींबू को राउंड शेप में इस तरह से हाथों की मदद से कर लें। अब फिर आपको मैं, अब देखिए मैंने इसको दस से पाँच मिनट किया और फिर आपको मैं इसका नींबू का रस निकाल के दिखाती हूँ। आपके दो गुना ज़्यादा नींबू का रस निकलेगा और फिर आपको नींबू का जो नॉर्मल नींबू होगा उसका भी रस निकाल के दिखाऊँगी। ये देखिए है ना बहुत ही आसान तरीका, बस आपको इस हथेली की मदद से इसे राउंड राउंड घुमाना है और इस तरह से आप अपना जूस रस निकाल के देखें कितना सारा रस निकलेगा आपके नींबू में। एक में दो के बराबर नींबू और रस निकलेगा। और मैं आपको आपके सामने दूसरा भी नींबू कट करके दिखाऊंगी कि उसमें कितना नींबू निकलता है, रस निकलता है। आप खुद हैरान हो जाएंगे देख के। ये देखिए बिल्कुल आसानी से और बिल्कुल इतने अच्छे तरीके से मैं छान के आपको दिखाती हूँ उसके बीज वगैरह। ये देखिए कितना ज़्यादा नींबू का रस निकला है एक नींबू में। अब मैं आपको दूसरा नॉर्मल नींबू का कट करके दिखाऊंगी। अब ये देखिए इसमें बिल्कुल नहीं निकल रहा है, आप खुद देख सकते हैं इसमें नींबू का रस ही नहीं आ रहा है। दो थोड़ा बहुत आया भी रहा है, बहुत टाइट हाथ से मुझे करना पड़ रहा है तब जाके ये आ रहा है, नहीं तो इसमें निकल ही नहीं जाए। तो आप इस तरह से अपने नींबू को उसके अगर आपको भी रस निकालना है ज़्यादा तो आप इस तरह से थोड़ा सा पाँच मिनट के लिए राउंड राउंड और हथेली की मदद से घुमा लें तो आपका नींबू बहुत अच्छे से निकल जाएगा। ये देखिए अब मैंने दोनों के दोनों नींबुओं के रस ने आपको निकाल के दिखाए हैं। अब मैं इसको भी छान के आपको दिखाती हूँ कि इसमें कितना रस निकला है। आप खुद फ़र्क देख सकते हैं, है ना आसान बिल्कुल टिप्स। ये देखिए ये हमारा जो हमने हाथ हथेली की मदद से राउंड करके निकाला है और ये हमारा जो नॉर्मल है। ये देखिए कितना फ़र्क आ रहा है। आपको मेरे।